Hello students and learners, welcome to the Brainbox tutorials. I am your teacher Priyanka. आज हम शुरू करने वाले हैं I C S E class ten maths का एक chapter that is geometric progression. मैंने अरिथमेटिक प्रोग्रेशन पहले समझा दिया है, उसके अगर वीडियोस नहीं देखे हो तो ये रहा I link, उसको जा कर के देखना, समझना। उसके बाद हम geometric progression that is G P ये जो कर रहे हैं ये वीडियो फिर देख सकते हो। जीपी पहले बीच में सिलेबस से हटा दिया था, इसीलिए मैंने उसका वीडियो नहीं बनाया, बट अब जैसे इस साल के बोर्ड्स में फिर से जीपी इंक्लूडेड है तो इसलिए मैं जीपी का वीडियो बना रही हूँ। ये अच्छे से समझ लो वीडियो। इस वीडियो में फार्मूलाज होंगे जीपी के, किस तरीके से सम्स होते हैं उन फार्मूलाज के अकॉर्डिंग सम्स भी मैं करवाऊंगी, जिससे कि ये चैप्टर एकदम अच्छे से क्लियर हो जाए तुम लोगों को। तो चलो सम्स करने से पहले जैसे एपी के फार्मूलाज थे वैसे ही जीपी के भी कुछ फार्मूलाज हैं, तो हम जीपी के फार्मूलाज पहले देखते हैं। और ये जीपी वाला जो भी जो चैप्टर होगा उसको भी मैं दो वीडियोस में करवाऊंगी। पहला वीडियो में नॉर्मल जो एक टर्म निकालते हैं that is nth term of G P निकालते हैं, नंबर ऑफ टर्म्स कितने होते हैं, ये सारी चीज़ें निकालना। और सेकंड वीडियो होगा उसमें sum of few terms of G P, तो सम कैसे निकालते हैं उसका एक अलग फार्मूला है, उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। तो आज वाले वीडियो में शुरुआत करते हैं जीपी से। तो देखो जीपी होता क्या है, जीपी का फुल फॉर्म क्या है, geometric progression. ये भी एक तरीके का प्रोग्रेशन है, मतलब एक तरीके का सीक्वेंस है। जैसे अरिथमेटिक प्रोग्रेशन किया था वो भी एक तरीके का सीक्वेंस है। एक मैं जीपी का मतलब geometric progression का एक एग्जाम्पल बताती हूँ तो आपको समझ में आएगा कि जीपी में टर्म्स कैसे होते हैं। जैसे टू, उसके बाद फोर, फिर eight, sixteen, thirty two, sixty four, ये जो जा रहा है ना ये जीपी में सीक्वेंस जा रहा है, यानी कि ये कैसा प्रोग्रेशन है, ये geometric progression है, जीपी है। कैसे कर कैसे पता चल रहा है कि ये geometric progression है? देखो टू को टू से मल्टीप्लाई करने पे फोर आता है, फिर फोर को टू मल्टीप्लाई करने पे एट आता है, एट को टू मल्टीप्लाई करने पे सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ार थर्टी टू, थर्टी टू टू ज़ार सिक्सटी फोर, यानी हर एक आगे वाला नंबर जो है वो सेम नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है, मतलब हर नंबर टू से मल्टीप्लाई होकर के उसका नेक्स्ट नंबर बन रहा है। तो इनमें जो दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, डिफरेंस नहीं बोलेंगे हम, जो रेशियो है कितने का है, इंटू टू का। तो इसमें जैसे हम लोग एपी में करते थे डी कॉमन डिफरेंस, यहाँ हम करेंगे R that is common ratio. इनका सबका common ratio होता है, मतलब सबका रेशियो सेम होता है। common ratio हम कैसे पता करते हैं, जो सक्सीडिंग वाला नंबर है उससे प्रीसीडिंग वाला नंबर से डिवाइड करो, यानी कि जैसे ये सक्सीडिंग नंबर है फोर, तो इसको प्रीसीडिंग नंबर से डिवाइड करो, four divided by two, answer आ गया टू। कोई भी जैसे सिक्सटीन और एट है तो सिक्सटीन को मतलब सक्सीडिंग नंबर को इसके प्रीसीडिंग नंबर से डिवाइड करो, ठीक है, तो कितना हुआ टू आया। तो सबका common ratio देखो, किसी को भी ऐसे डिवाइड करो सबका कॉमन प्रोग्रेशन सेम आ रहा है, सॉरी common ratio same आ रहा है, टू आ रहा है, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं common ratio. तो किसी भी सीक्वेंस में अगर तुम देखो कि common ratio है, मतलब जो आर है, जो रेशियो है वो सेम आ रहा है, यानी कि वो GP में। देखो एक और नंबर करते हैं हम, एक और सीक्वेंस देती हूँ, ये भी GP है। क्यों? क्योंकि तुम देखो हर एक नंबर थ्री से मल्टीप्लाई होते जा रहा है और एक उसका सक्सीडिंग नंबर बन रहा है। फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ार thirty six, thirty six three ज़ार thirty six three ज़ार हंड्रेड एंड एट। तो इसमें भी common ratio कैसे पता करोगे? Succeeding number divided by preceding number. Twelve divided by four किया, आंसर आया थ्री। तो थ्री is common ratio, सबका common ratio है, मतलब सबका common ratio सेम है, तो इसका मतलब ये भी GP में है, ये भी GP में है। क्लियर हुआ? GP क्या होता है? एपी से अलग है ना, लेकिन एक ये एक डिफरेंट सीक्वेंस बनाता है, तो इसको हम GP बोलते हैं। अब GP के जो टर्म्स निकालने के क्या क्या फॉर्मूलाज हैं, उन फॉर्मूलाज को हम देखते हैं। तो GP का पहला फॉर्मूला, कोई भी नंबर टर्म निकालना हो, फिफ्थ टर्म निकालना हो, एट्थ टर्म निकालना हो, ट्वेंटियथ टर्म निकालना हो या nth term निकालना हो, उसका फॉर्मूला क्या है? तो nth term का formula, nth term of a G P, मतलब कि टर्म नंबर एन निकालने का फॉर्मूला है A into R to the power n minus one. A मतलब first term, R is common ratio, n minus one जो नंबर टर्म निकालना है उतना माइनस वन। ठीक है, क्या क्या चीज़ है? ए है फर्स्ट टर्म, are है common ratio, एन है नंबर ऑफ टर्म्स। ठीक है, चलो नेक्स्ट फॉर्मूला करते हैं। अगर हमको nth term from and निकालना हो, ठीक है, फॉर एग्जांपल बोले क्वेश्चन पूछे कि सेवेंथ टर्म पीछे से बताओ, एंड से सेवेंथ टर्म बताओ, तो ऐसे हम कैसे निकालेंगे? तो nth term from end of a G P is equal to, इसमें हम लास्ट टर्म को लेते हैं, एल इंटू are का रेसिप्रोकल ले लेंगे वन बाई are और एन माइनस वन। ठीक है, तो एल क्या होता है? एल is last term, क्योंकि हमको पीछे से निकालना है इसलिए हम लास्ट टर्म यूज कर लेते हैं। ठीक है, क्लियर हुआ? अच्छा, उसके अलावा समझ लो ऐसा दिया है कि three numbers are in G P या four numbers are in G P, five numbers are in G P, तो वो five numbers, three numbers, four numbers को हम क्या लेंगे? तो उसके लिए भी एक फॉर्मूला है। अगर three numbers in G P हो तो हम ऐसे लेते हैं, पहला वाला ए है, इसके पहले वाला ए बाई are लेंगे, इसके बाद वाला ए आर लेंगे, हर एक में common ratio are का डिफरेंस है। नंबर फोर, अगर फोर नंबर्स हो इन जीपी तो हम क्या करते हैं, ऑल्टरनेट लेते हैं, यानी ए मत लो तो ए बाई are लो, फिर एक को छोड़ के ए आर लो, फिर एक मतलब ए आर स्क्वायर को छोड़ दो तो ए आर क्यूब, एक पीछे वाला ले लो, ए बाई are square को छोड़ दो तो ए अपॉन are cube. ये चार टर्म्स इन जीपी हो जाएगा, ठीक है। यानी हम ऑल्टरनेट ले रहे हैं, समझ में आ रहा है। स्क्वायर वाला छोड़ दिया, फिर ए छोड़ दिया, फिर यहाँ स्क्वायर वाला छोड़ दिया, एक एक छोड़ के। और नेक्स्ट है फाइव टर्म्स या फाइव नंबर्स अगर जीपी में हो तो ये तीन वाले को हम और बढ़ा देते हैं, मैंने ऑड नंबर वाले को ही, ये तीन तो जैसे हैं वैसे लिख लो, इसके अलावा एक पीछे का एक आगे का और ले लो। ए आर के बाद ए आर स्क्वायर आएगा और ए अपॉन are के बाद में ए अपॉन are square आएगा, तो ये five terms in GP हो गए, ठीक है। Generally three terms, four terms, five terms का ही पूछता है कोई सम होता है, तो ध्यान रखना ये हम यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इनको इसको वीडियो को पॉज करके इन सारे फार्मूलाज को लिख लो, उसके बाद में हम करते हैं सम्स। अभी सम शुरू करने से पहले तुम लोगों को मैं ये बुक रिकमेंड करना चाहूँगी, ये ज़रूर खरीदना। ये है ओसवाल गुरुकुल की most likely I C S E question bank, mathematics है ये, क्लास टेन के लिए है, ICSE क्लास टेन के लिए इस साल यानी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में जो दे रहे हैं बोर्ड्स उनके लिए। इस बुक में सभी चैप्टर्स के सम्स दिए गए हैं, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे कि बोर्ड में आते हैं, यानी उसी पैटर्न में दिए गए हैं। देखिए शुरू में आ, सभी चैप्टर्स के जो इंपॉर्टेंट फार्मूलाज एंड ऑल है वो दिए गए हैं। फिर मैं अगर एक चैप्टर को दिखाऊं, जैसे ये बैंकिंग का ही चैप्टर है रेकरिंग डिपॉजिट का, तो इसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो पैटर्न है एग्ज़ाम का, बोर्ड एग्ज़ाम का, वैसे ही सारे फिर फार्मूला बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं सब कुछ है, और बिल्कुल एक्सपर्ट टीचर्स के द्वारा सेट किया हुआ ये सारे पेपर्स हैं। तो ये बुक ज़रूर से परचेज़ करना, इसका परचेज़ लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, do check that out. Okay, करते हैं अपना फर्स्ट सम ऑफ जीपी। लिखा है find the eighth term of the sequence three by four comma one and half comma three dot dot dot. इसका हमको एट्थ टर्म निकालना है। अब देखो सीक्वेंस बोला है, अगर ये एग्जाम में सम आए तो हम कैसे पता करेंगे कि ये ए पी है कि जीपी है, कॉमन डिफरेंस या common ratio लेकर के। अगर तुम इसका सोचोगे कि शायद ये एपी हो सकता है तो तुम क्या करोगे पता करने के लिए, ये थ्री बाई फोर है, वन एंड हाफ मतलब थ्री बाई टू, फिर थ्री, राइट। अभी थ्री बाई टू से थ्री बाई फोर को माइनस करो, कितना आता है, थ्री बाई फोर आया, ठीक है। थ्री से थ्री बाई टू को माइनस करो, मतलब थर्ड से सेकेंड टर्म को, ये आ रहा है three by two, common difference same नहीं है ना, इसका मतलब ये एपी तो नहीं है, ठीक है। इससे क्लियर हो जाएगा ये एपी नहीं है, तो ऑब्वियसली GP होगा, ठीक है, सीक्वेंस का दिया है। तो अब हम GP का निकालते हैं तो हम common ratio निकालते हैं। तो हम पहले थ्री बाई फोर है, ये थ्री बाई टू है, ये थ्री है, ये सीक्वेंस है। तो फर्स्ट टर्म तो ए है three by four, common ratio that is R निकाल लेते हैं, second term divided by first term, right. इसका मतलब three by two into four by three, three three कटा, टू टू ज़ा फोर, यानी कि common ratio टू है, करेक्ट। common ratio भी पता चल गया। अब हमको कौन सा नंबर टर्म, एट्थ टर्म बोल रहा है, तो nth term का फॉर्मूला है a into r to the power n minus one. तो एट्थ टर्म का फॉर्मूला होगा ए इंटू आर एन मतलब एट माइनस वन। ए क्या है, ए है three by four multiplied by r मतलब टू, टू का पावर सेवन, ठीक है। तो three by four into two का पावर सेवन करते हैं वन ट्वेंटी एट, ठीक है। अब ये कट रहा है फोर से, तो ninety six is the eighth term. समझ में आया? ओके, सेकंड सम है find the seventh term of the G P one comma root three comma three comma three root three. तो पहले जैसा ही सम है, इस बार हमको सेवेंथ टर्म निकालना है इस GP का। सेवेंथ टर्म निकालना है, पहले ए और आर पता करें। ए तो वन है, first term is one, R जो है second term divided by first term करें, यानी root three divided by one, root three is r। अब सेवेंथ टर्म निकालते हैं, टर्म एन का फॉर्मूला लिख दो, और अब सेवेंथ टर्म ए है वन इंटू are है रूट थ्री और रूट थ्री का सेवन माइनस वन, यानी वन इंटू रूट थ्री का पावर सिक्स। रूट थ्री का पावर सिक्स कितना हुआ, ट्वेंटी सेवन, यानी कि आंसर है ट्वेंटी सेवन, ठीक है। सिक्स कैसे ट्वेंटी सेवन हुआ, देखो root three into root three ऐसे सिक्स सिक्स टाइम्स हम लोग लिख दिए, ठीक है। ये root three root three three होता है, ये root three root three three होता है, ये root three root three three होता है, three into three into three is twenty seven, तो ये हमारा answer. Okay, now next sum है which term of the G P minus ten comma five upon root three comma minus five by six dot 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 is minus five upon seventy two. तो minus five upon seventy two इस GP का कौन सा नंबर टर्म है, कौन सा वाला टर्म है, यानी हमको एन निकालना है, ठीक है। तो हमको क्या दिया हुआ है, ए दिया हुआ है first term minus ten, r हम निकाल देते हैं second term divided by first term, मतलब five upon root three divided by minus ten, Five upon root three into one by ten या माइनस वन बाई टेन। तो आंसर आया minus one upon two root three, ठीक है। और ये nth term है, nth term हमको मान लो minus five by seventy two है, हम लिख लेते हैं, ठीक है। Let minus five by seventy two be nth term, और अब हमको पता करना है एन क्या है इसका। तो nth term का फॉर्मूला क्या है, T N A R N minus one. Nth term हमने सोच लिया minus five by seventy two है, is equal to ए दिया हुआ है माइनस टेन, are यानी minus one upon two root three, और ये एन तो हमको निकालना है तो एन माइनस वन, ठीक है। ओके, ये minus minus cancel, five by seventy two नीचे टेन आ गया, is equal to minus one upon two root three to the power n minus one, five two मतलब one upon one forty four, और ये है माइनस अंदर है, sorry, minus one by two root three n minus one. अब देखो इसको सॉल्व करने का एक ही तरीका है कि हम इधर भी minus one upon two root three लेकर के आए, ठीक है। अब ये कैसे हो सकता है, वन फोर्टी फोर का अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन करें तो क्या होता है, one two three four, four times तो टू है, ठीक है, टू का पावर फोर है और थ्री का स्क्वायर है। अब ये टू रूट थ्री कैसे होगा, तो टू तो चलो टू का पावर तो फोर है, ठीक है, अगर थ्री का स्क्वायर है यानी हम रूट थ्री का पावर फोर है ऐसे बोल सकते हैं, दोनों का पावर फोर है यानी कि टू रूट थ्री का पावर फोर है बोल सकते हैं, ठीक है। तो हम चाहें तो इसको minus one upon two root three भी बोल सकते हैं। तो minus one upon two root three का पावर फोर, क्योंकि अगर पावर इवन नंबर होता है तो माइनस हो तो भी प्लस ही हो जाएगा, इसलिए हम लिख सकते हैं is equal to, इधर भी है minus one upon two root three का पावर एन माइनस वन। इससे क्या होगा, बेस बेस कैंसिल हो गए और अब हमारा सम क्या हुआ, लेफ्ट साइड में बचा है खाली फोर और राइट साइड में एन माइनस वन। तो एन क्या होगा, फोर प्लस वन यानी एन हो गया फिफ्थ टर्म। तो कौन सा टर्म होने वाला है, minus five by seventy two, answer होगा फिफ्थ टर्म होने वाला है, ठीक है। ये सॉल्यूशन इसमें इंपॉर्टेंट है कि ये पार्ट को हम कैसे सॉल्व करते हैं, कि इसको भी रूट में लाना हो तो थोड़ा सा प्राइम फैक्टराइजेशन को ध्यान से देखोगे। ओके, करते हैं अपना फोर्थ सम। लिखा है the fifth term of a G P is eighty one and its second term is twenty four, find the geometric progression. Okay, fifth term दिया है एटी वन, टर्म टू दिया हुआ है ट्वेंटी फोर। फिफ्थ टर्म का मतलब a into r to the power five minus one, ये एट्टी वन है यानी a r to the power four दिया हुआ है एट्टी वन, ठीक है।
सेकेंड टर्म मतलब A R two minus one है ना, ये दिया है ट्वेंटी फोर, यानी कि A R is equal to twenty four, right. अब uh, समझ लो यहाँ हम ए की वैल्यू निकालें, ए क्या है ट्वेंटी फोर अपॉन are, ठीक है, और यहाँ पुट करते हैं, देयरफॉर ए की जगह अगर ट्वेंटी फोर अपॉन are लिखें इंटू are का power four is equal to eighty one होता है, यानी twenty four into r cube is equal to eighty one, r cube is equal to eighty one upon twenty four, ठीक है, ये थ्री से जा रहा है तो are is equal to क्या होगा, cube root of twenty seven upon eight. Cube root of twenty seven upon eight क्या होता है, three upon two, three into three into three twenty seven, two into two into two eight होता है, तो थ्री बाई टू। Are आ गया, common ratio आ गया। अब हमको क्या निकालना है, ए निकालना है, तो ए की वैल्यू यहाँ पे हम निकाल दें, A is equal to twenty four upon r है ना, आर क्या था three by two, three upon two, यानी कि twenty four into two upon three. A भी आ गया सिक्सटीन, ठीक है, तो ए ए पता है हमको सिक्सटीन है, आर पता है हमको थ्री बाई टू है, तो देयरफॉर जो GP होगा वो कैसा होगा, फर्स्ट होगा सिक्सटीन, सेकंड होगा sixteen multiplied by three by two, ठीक है। इसका मतलब चलो लिख देते हैं ठीक से, सेकंड टर्म जो होगा वो क्या होगा सिक्सटीन यानी कि ट्वेंटी फोर, थर्ड टर्म होगा twenty four into three by two यानी कि थर्टी सिक्स, फोर्थ टर्म होगा thirty six into three by two यानी कि फिफ्टी फोर। तो हमारा first term sixteen, second twenty four, third thirty six, fourth fifty four, फिर डॉट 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 दे दो, ये तुम्हारा GP बन गया, ठीक है। GP में दिखाने जब भी बोले तो तीन टर्म देने से भी चलेगा, मैंने चार टर्म लिख दिए, दो टर्म दे करके कभी मत छोड़ो, तीन टर्म एटलीस्ट दो, चार देना है तो चार दे दो बस, उससे ज़्यादा नहीं, फिर डॉट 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 दे दो, ये GP हो गया, ठीक है। करते हैं अपना नेक्स्ट सम। लिखा है find the seventh term from the end of the series, और सीरीज दिया है root two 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 root two dot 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 देके लास्ट टर्म थर्टी टू दिया है। हमको सेवेंथ टर्म पीछे से चाहिए, एंड से चाहिए, तो यहाँ पे सेवेंथ टर्म देखो, सेवेंथ टर्म के लिए हमको जो जो चीज़ चाहिए, seventh term from the end, ठीक है, from the end is equal to nth term from the end का क्या फॉर्मूला है, nth term from the end, इसका फॉर्मूला है L into one upon R to the power n minus one, right. तो यहाँ L क्या है देखो, लास्ट टर्म थर्टी टू है, आर common ratio क्या है टू अपॉन रूट टू, यानी कि टू को हम लोग root two into root two लिख सकते हैं, अपॉन रूट टू है, एक रूट टू कट गया, आर है रूट टू, ठीक है, और एन तो हमको सेवन हमको पता ही है, तो एल कितना है थर्टी टू ना, ये नीचे निकालते हैं, एल है thirty two multiplied by one upon R यानी वन अपॉन रूट टू का पावर एन माइनस वन मतलब सेवन माइनस वन।
तो thirty two multiplied by one by root two का पावर सिक्स, यानी thirty two multiplied by one by eight, तो ये आंसर आया फोर। ठीक है, अगेन ये एट क्यों आया, रूट टू को यहाँ छः बार लिखो, root two root two root two root two root two root two, root two into root two two, फिर ये भी टू, फिर ये भी टू, टू टू दा फोर, फोर टू ज़ार एट, तो इसलिए एट लिख दिया। और एट थर्टी टू कटता है तो एट फोर जा थर्टी टू, तो seventh term from the end four. Okay, now next अपना सम है नंबर सिक्स। ये लिखा है if a a square plus two and a cube plus ten, ये तीन number they are in G P, then find the value और वैल्यूज ऑफ ए। अगर ये तीन टर्म G P में हैं तो इसका मतलब हम लिखेंगे as the above three terms are in G P. G P में इसका मतलब दोनों का common ratio तो सबका सेम होना चाहिए, तो therefore second term upon first term is equal to third term upon second term, यानी दोनों का common ratio same. Second upon first मतलब a square plus two upon a is equal to a cube plus ten upon a square plus two, correct. और अब हम इसको सॉल्व करके ए की वैल्यू निकालते हैं, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो होता है a to the power four plus ten a is equal to a square plus two, a square plus two multiply करते हैं पहले ए स्क्वायर से ए स्क्वायर प्लस टू को, फिर टू से दोनों को, तो a to the power four, देखो a to the power four दोनों साइड का कट ही गया, ठीक है। अब क्या बचा, ten a is equal to two a square, two a square four a square, four a square plus four. सबको एक तरफ रखना हो अगर तो four a square minus ten a plus four is equal to zero रख सकते हैं, ठीक है। मैं फोर ए स्क्वायर को इधर नहीं ला रही हूँ, माइनस हो जाता, टेन ए को उधर ले गए तो माइनस टेन ए हो गया, तो सब कुछ लिखने से ऐसे हो गया। अब इसको मैं टू कॉमन ले लूँ और इस टू को उधर भेजे तो two a square minus five a plus two is equal to zero point two zero हो जाता है। अब मैं इसका करती हूँ मिडिल टर्म फैक्टर, तो हमको मल्टीप्लाई करके चाहिए टू टू ज़ा फोर यानी प्लस फोर, प्लस फोर चाहिए मल्टीप्लाई करके, और मल्टीप्लाई करके प्लस फोर और प्लस या माइनस करके माइनस फाइव, तो फोर वन ज़ा फोर ले, फोर प्लस वन फाइव भी होता है, तो two a square minus four a minus a plus two is equal to zero, two a common, a minus two minus one common, a minus two is equal to zero, A minus two common और बचा two a minus one is equal to zero. तो either a minus two is equal to zero यानी कि a is equal to two, और two a minus one is equal to zero यानी a is equal to half. तो a की वैल्यू दो आ रही है, टू या half. This is the answer. Okay, करते हैं अपना सेवेंथ सम। लिखा है if the fourth, tenth and sixteenth terms of a G P are x, y and z respectively, prove that x, y, z are in G P. ठीक है, तो हमको प्रूव करना है x, y, z are in G P, यानी हमको एक्चुअली क्या प्रूव करना है, to prove that x, y, z अगर G P में है मतलब y upon x is equal to z upon y, यही तो प्रूव करना है। या फिर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो हमको प्रूव करना है y square is equal to z x, ये हमको प्रूव करना है, y square is equal to z x prove करना है। हमको ये दिया हुआ है, टर्म नंबर फोर एक्स है, टर्म नंबर फोर मतलब a r four minus one that is three, a r cube is x, ten term number ten मतलब a r ten minus one यानी a r to the power nine is equal to y, और टर्म नंबर सिक्सटीन मतलब a r sixteen minus one power यानी fifteen power that is z. ठीक है, तो अब देखते हैं वाई स्क्वायर क्या होता है। वाई स्क्वायर मतलब a r to the power nine multiplied by a r to the power nine, a into a a square हो जाएगा और r nine r nine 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 add होगा तो एटीन, यानी ए स्क्वायर are eighteen, ये वाई स्क्वायर होता है। जेड एक्स देखते हैं, तो z x is equal to a r to the power fifteen multiplied by a r cube, a into a a square और आर फिफ्टीन और थ्री ऐड करो एटीन ही होता है, a square r to the power eighteen, दोनों सेम आ रहा है तो लिखेंगे as y square is equal to z x, therefore x y z are in G P. ठीक है, तो G P में हो गए। तुम चाहो तो ऐसे भी प्रूव कर सकते थे, y upon x पहले निकाल लो, z upon y पहले निकाल बाद में निकाल लो, देखोगे दोनों वैल्यू सेम है, वैसे कर लो या y square is equal to z x कर लो। देखो इससे क्या पता चलता है कि अगर तीन टर्म्स G P में हैं तो actually they are in continued proportion. तुम लोगों ने किया है ना प्रोपोर्शन वाला चैप्टर, कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में हम लोग ऐसे ही तो लिखते हैं, ठीक है, जो चीज़ ये ना कंटिन्यू होती जाती है, तो ये y square is equal to z x इसी तरीके से होता है कंटिन्यू, मतलब मिडिल टर्म जो होता है वो दो बार लिखते हैं और एक्सट्रीम टर्म्स जो होते हैं वो मल्टीप्लाइड होते हैं, तो ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में होते हैं G P, ये भी इससे पता चलता है। ठीक है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट किस चैप्टर से बेस्ड है ये भी याद रखो, क्या पता एक एम सी क्यू जैसा आ जाए कि G P के जो होते हैं वो कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में होते हैं या सिर्फ प्रोपोर्शन में होते हैं, तो you can clearly write by looking at it कि ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में होते हैं।
ओके, करते हैं अपना नेक्स्ट सम। लिखा है the sum of first three terms of a G P is thirty nine upon ten and their product is one. Find the common ratio and the terms. ठीक है, फर्स्ट थ्री टर्म्स का सम जो है वो थर्टी नाइन बाई टेन है। तो let the first three terms be, देखो अब जो three terms, four terms, five terms वाला जो फार्मूला दिया था ना, वैसे हम लोग मान लेते हैं। Let the first three terms be, एक ए बाई are, दूसरा ए और फिर ए आर, यही था, तीन टर्म्स हो तो ऐसे मान लेते हैं। अब बोल रहा है अकॉर्डिंग टू the problem, पहला बोल रहा है कि इन तीनों को ऐड करो अगर, तो answer thirty nine by ten आता है। और दूसरा बोल रहा है अगर इन तीनों को मल्टीप्लाई करो तो आंसर वन आता है। ठीक है, चलो दोनों को सॉल्व करते हैं। पहले मैं इसको सॉल्व करती हूँ क्योंकि आर आर कैंसिल हो रहा है। A cube is equal to one है, यानी कि ए हो गया cube root of one that is one. तो हमको ए इससे पता चल गया वन है। अब हम इस ए को इधर पुट कर देते हैं, तो putting a is equal to one, one by r plus one plus one into r is equal to thirty nine by ten. R L C M आया one plus r plus r square is equal to thirty nine upon ten. Ten plus ten r plus ten r square is equal to thirty nine r. अगर सब लेफ्ट साइड में रखो तो ten r square minus twenty nine r, sorry ये आर स्क्वायर नहीं आर है, ओके थर्टी नाइन are इधर गया तो माइनस थर्टी नाइन, तो minus twenty nine r plus ten is equal to zero. Okay, अभी कुछ कॉमन तो नहीं जा रहा, तो हम मिडिल टर्म फैक्टर करते हैं। टेन टेन ज़र हंड्रेड और हंड्रेड है और ट्वेंटी नाइन है, तो हंड्रेड और ट्वेंटी नाइन को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं? Twenty five into four hundred होता है और twenty five plus four twenty nine होता है, तो हम ट्वेंटी फाइव और फोर ले लें, minus twenty five r minus four r plus ten. यहाँ कॉमन जा रहा है फाइव are, अंदर बच रहा है टू are minus five, यहाँ टू कॉमन, अंदर बचा टू are minus five, तो क्या बचता है यहाँ लिख दें टू are minus five और फाइव are minus two, तो either two r minus five is equal to zero, यानी या तो आर होगा फाइव अपॉन टू और five r minus two is equal to zero, यानी या आर होगा टू अपॉन फाइव। ठीक है, तो हमको पूछ रहा था कि find the common ratio and the terms, तो common ratio या तो फाइव बाई टू है या टू बाई फाइव है, तो हम दोनों से ही करेंगे, मतलब हम फर्स्ट थ्री टर्म्स देखते हैं क्या होता है। तो मैं किसको रिमूव करूं, मैं इतने पार्ट को रिमूव कर देती हूँ एक बार, ठीक है।
तो अगर are five by two है, if r is equal to five by two and a तो हमारा निकल गया था वन, ठीक है, ए वन था, तो therefore a by r, a और ए आर क्या होगा, ए बाई are मतलब one upon five by two, a one है ही, और ए आर क्या है, ए आर है one into five by two, यानी कि पहला नंबर टू बाई फाइव है, दूसरा वन है, तीसरा फाइव बाई टू है, ठीक है, एक ये सीक्वेंस। और अगर are two by five है और ए तो है ही वन, तो टर्म्स होगा ए बाई are मतलब one upon two by five, a तो वन है ही, और ये one into two by five, यानी पहला नंबर फाइव बाई टू, फिर दूसरा वन, फिर तीसरा टू अपॉन फाइव। तो ये तीन टर्म्स होंगे, मतलब टर्म्स तो वही है, बस सीक्वेंस उल्टा है इनका, या तो टू बाई फाइव पहले है फाइव बाई टू बाद में, या उल्टा है फाइव बाई टू पहले टू बाई फाइव बाद में। तो आज हमने जीपी का फर्स्ट जो पार्ट था वो ख़त्म किया, जिसमें हम जीपी के nth term, number of terms ये सब निकालते हैं, ठीक है। अभी नेक्स्ट जो वीडियो लाऊंगी बहुत ही जल्दी लाऊंगी, उसमें हम sum of n terms of G P का फॉर्मूला क्या होता है और उसके सम्स कैसे करते हैं वो पार्ट करेंगे, तो जीपी खत्म हो जाएगा। तो जीपी भी बहुत ईजी है जैसे एपी है, करेक्ट। बस इसके सम्स प्रैक्टिस करो। तो अभी जो हमने किया एक्सरसाइज, तुम लोग क्या करोगे अपने अपने बुक से, जो भी बुक तुम लोग यूज़ करते हो, एम एल करते हो, आर एस करते हो या फिर सलीना करते हो, कॉन्साइज करते हो, जो भी करते हो उनके जो सम्स दिए हुए हैं अभी इस एक्सरसाइज से रिलेटेड वो सारे सम्स करो। उनमें कुछ क्वेरीज आती है तो मुझसे पूछो। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़रूर करना, कमेंट करके भी बताना और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना, because sharing is caring. So keep on practicing maths and say yes to maths. Bye bye, जय हिंद।